चलिए सब तयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए बल्ये के एक तम जीट से शॉट को माइखा असानी से पार करती हुई बढ़िया टाइमिंग खुबसोरती से गाब ढूंडा बैट्समन ने बहुत ही खुबसोरत शॉट इतना आसान नहीं है इस शॉट को एक्जिक्यूट करना ये एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहां मारेंगे उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैटे दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानो हर बॉल पे चक्का मार देंगे इनकी फील्ड प्लेस्मेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रव्यू रचा रखी है बल्ले बास त्यार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए उठा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और ये चेरन वो शॉट लगाया बल्ले बाजने उठा के खेल दिया है गैप में गई और बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मोका है एक बार मारा है क्या वो दुबारा मार पाएंगे बहुत ही अच्छी रणनी थी यहां बल्लेबास को देखते हुए एक्स्ट्रा कवर पे फिल्डर लगाया है जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबास बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखने होगी इस फील्ड के साथ उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये एक बड़ा शॉट तो ओर का लगा चुके है लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करने होगी चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है यह एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे गेन बाज अच्छी लाए में दिख रहे हैं चाहिए विकेट ले पाएंगे चलिए देखते हैं इसले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं इसलिए अब पॉइंट पर फिल्डर मौजूद अब में खेल दिया है और गैप में भी चार रन तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चका मार देंगे और ये चार रन खूप सूरत तक्नीक का प्रदर्शन पॉप शॉट लगाया बलने बाजने बहुत ही बढ़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल कि ले में है बड़ी पारी खेले का पूरा होगा है कहीं उसे गवा न पेठे जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा पूरी ताक्त लगा दी इस पॉट में बल्ले बास ने शेट आपना विश्वास बड़ा होगा बल्ले बास का यहां क्या ये बड़ी पारी खेल पाएंगे बोलर को अपनी लाइन एंड लेंज सटीक रखती होगी इस फील्ड के साथ एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे एसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म अफ इस लाइफ वाह क्या बात है और ये चार रण खुबसूरत तक्नीक का प्रदर्शन जब फुल फ्लो में खेलते हैं तब इनकी बल्ले बाजी देखने लाइफ होती है क्या बल्ले बाज एक और बाउंटरी का प्रयास करेंगे देखते हैं अगर फिर्चंड की इनकी बाज द्वारा निए फील्डर मॉझुद नहीं बहां और जीम सिवारे का प्रयास के लाइफ अगर इक्स्ट्र कावर पे फील्डर मॉझूद अब अब अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबाज चार रण वेहतुरीन टाइमिंग का प्रदर्शन यहाँ यह एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे दिल खुश कर दिया इस पारी से बहुत भी बढ़िया अर्दशतक चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बल्लेबाज ने सारे फील्डर्स बजगेंद को दर्शकों के बीच जाते हुए देख सकते हैं बोलर को अपनी लाइन एन लेंद से टीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ इनके तो पल्ले से सिफ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे क्या रोम मांचक मैच चल रहा है दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे हैं एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी आसानी से दो रन ले सकते हैं यहाँ पर बल्ले बास गेंद बासों को अपनी स्ट्राटेजी चेंज करनी होगी इस बल्ले बास का विकेट लेने के लिए ट्रक अवर पे फील्डर मौजूद काफी तेज दौर लगाई है पहले रन के लिए यहाँ हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहाँ दोनों बल्ले बास और इसी के साथ चीत का लक्ष प्राप्ट